नमः शिवाय। मैं हूं astrologer के एम सिन्हा और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का टॉपिक है 19 जनवरी को सुबह लगभग साढ़े सात बजे के करीब शनि ग्रह जो पिछले 23 दिसंबर से अस्त चल रहे थे उनका उदय होने जा रहा है। और ये जो उदय होगा प्लैनेट का, उसका हर राशियों पर कैसा प्रभाव पड़ेगा उसको हमें समझना होगा। तो पहले मैं आपको बता दूं कि प्लैनेट उदय कब होते हैं और अस्त कब होते हैं। जैसे अगर आप दिन की बात करते हैं तो दिन में जो है सूरज आपको दिखाई देता है, लेकिन आपको उस समय जो आकाश में यानी ब्रह्मांड में जो तारे होते हैं वो प्रेजेंट रहते हैं, लेकिन सूर्य की रोशनी के सामने वो नहीं दिखाई देते हैं। तो हम लोग को ऐसा लगता है कि वो दिन में तारे नहीं हैं, लेकिन जैसे ही सूर्यास्त होता है उसके बाद सूर्य की जो किरणें कम होने लगती हैं, उसके बाद वो हमें तारों की भी रोशनी दिखाई देना स्टार्ट कर देती है। तो उनको हम उदय होना मान लेते हैं कि तारों का उदय सूर्यास्त के बाद होगा। और तारे अस्त कब होते हैं? जब सूर्य उदय होता है तो उस समय तारे धीरे धीरे अस्त होने लगते हैं। उसी तरीके से शनि प्लैनेट जो है, जो कि धनु राशि में गोचर में अभी चल रहा था, उस वो जब सूर्य राशि सूर्य ने जब अपना राशि परिवर्तन करके धनु राशि में प्रवेश किया था तो पंद्रह डिग्री के करीब जब शनि आ गया था तो उस समय शनि अस्त हो चुके थे। और जब शनि अस्त हो गए तो उनकी किरणें पृथ्वी तक हमें नहीं दिखाई दे रही थी। तो ठीक इसी कॉन्सेप्ट को हमें यहाँ पे समझना होगा। तो हर राशियों पर वन बाय वन इसका क्या इफेक्ट होगा इसको हम समझते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि में जो आपका जो शनि है वो बेसिकली आपके शिक्षा, आपके व्यवसाय यानी कर्म स्थान का स्वामी होता है, आपके इनकम का स्वामी होता है। तो बेसिकली ये जो आपका कर्म स्थान है और जो इनकम स्थान है, इन दोनों का स्वामी होता है। अगर आपके पास मेष लगन की कुंडली है तो इसमें ये दोनों ही हाउस जो है सैटर्न को दिए गए थे। तो अभी तक ही अस्त चल रहे थे, तो नौकरी में बहुत ज़्यादा टेंशन चल रही थी, इनकम में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही थी, बड़े भाई से मतभेद हो सकता होगा जो भी मेष लगन वाले जातकों का है। उसी तरीके से अब जैसे ये हाउस एक्टिवेट होगा उस तरीके से वैसे ही धीरे धीरे आपका ये हाउस पॉजिटिव रिजल्ट देना शो करेगा। हाँ, ये देखना पड़ेगा कुंडली में वो कारक है या मारक के पोजीशन पर है। तो अगर पोजीशन कुंडली में, जन्म कुंडली में भी अच्छे जगह पर है तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि मेष लगन वालों के लिए नौकरी की जो या कर्म क्षेत्र है वो अच्छा होने जा रहा है और इनकम के स्रोत बढ़ने जा रहे हैं। अब हम बात करते हैं वृष राशि की। अगर यहाँ अब हम बात करते हैं कि वृष लगन वाले जातकों के लिए क्या होगा। तो वृष लगन में यहाँ पे दो नंबर लिखा होगा, तो आप काउंट कीजिए, मैं नंबर यहाँ पे चेंज नहीं कर रहा हूँ। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये दोनों हाउस जो होते हैं वृष लगन वाले जातकों के लिए, ये दोनों हाउस जो होते हैं वो सैटर्न के द्वारा गवर्न किए जाते हैं। तो ये दोनों हाउस अब एक्टिवेट होने वाला है और जैसे ही ये दोनों हाउस एक्टिवेट होगा, आपको सबसे पहले आपके जॉब रिलेटेड जो इशू चल रहे थे उसमें अब इश्यूज ख़त्म हो जाएंगे और प्रमोशन के भी चांसेस कुछ बनेंगे और साथ में थोड़ी सी धार्मिक यात्राएं, छोटी मोटी यात्राएं भी होंगी और यहाँ पर पिता से भी आपके संबंध मधुर हो जाएंगे और आपका भाग्य इस समय साथ देगा। अब हम बात करते हैं वृष के बाद मिथुन लगन वाले जातकों पर कैसा होगा। तो अगर यहाँ पे तीन नंबर लिखा है आपकी कुंडली में तो काउंट कीजिए तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये दोनों हाउस जो है मिथुन लगन वाले जातकों के लिए शनि को दिया गया है। एक स्थान जो है आपका भाग्य का है और एक ऑब्स्टेकल का हाउस दिया गया है। तो अभी शनि जब अस्त चल रहे थे तो शनि क्योंकि थोड़ा आपके ये कमर का भी पोजीशन है और पिता का भी पोजीशन है, तो पिता से थोड़ी अनबन बनाया होगा और साथ में कमर से रिलेटेड प्रॉब्लम भी शनि ने दिया होगा डेफिनेटली। तो अभी ये प्रॉब्लम अब रिजॉल्व होने वाला है, थोड़ी छोटी मोटी यात्राएं होंगी और इस समय जितने भी आपके ऑब्स्टेकल थे वो सभी ख़त्म होने वाले हैं, क्योंकि जो पाप जो ग्रह होते हैं अगर पाप प्रभाव पाप वाले हाउस में जाते हैं तो वहाँ पर उसको ख़त्म करते हैं। तो यहाँ पर शनि की जो प्लेसमेंट होगी, ये दोनों हाउस जैसे एक्टिवेट होगा, ये दोनों हाउस से रिलेटेड अच्छे फल मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं कर्क लगन वालों के लिए। तो कर्क लगन में यहाँ पे चार नंबर लिखा होगा, तो चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो कर्क लगन में वैसे भी शनि जो है मार्केश के तरीके से काम करता है, क्योंकि एक सप्तम भाव का स्वामी है और एक अष्टम भाव का स्वामी है। तो अभी तक ये जो कार्य क्षेत्र जो आपका रुका हुआ था, क्योंकि कार्य क्षेत्र जो डेली वेजेस के जो आपके होते हैं काम, वो वो हाउस जो है वो आपका ख़त्म हो चुका था, क्योंकि जो शनि था वो कम्बस्ट हो गया था, पत्नी को बहुत ज़्यादा कष्ट रहा होगा और यहाँ पर ऑब्स्टेकल भी बहुत सारे आ रहे होंगे और यात्राएं आप कर रहे होंगे, काफ़ी मेहनत कर रहे होंगे, लेकिन अभी तक सफलता नहीं मिल रही थी। लेकिन अब ये 19 जनवरी को सुबह जब 8 बजे शनि उदय होगा तो ये हाउस आपका एक्टिवेट होगा, तो आपकी पत्नी को जो परेशानियां चल रही थी उससे थोड़ी राहत मिलेगी और आपको आपके जो जो जॉब से रिलेटेड जितने प्रॉब्लम अभी फंसे हुए थे वो सारे इनकम सारे स्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे और आपकी ऑब्स्टेकल्स भी ख़त्म हो जाएंगी। अब अब हम बात करते हैं सिंह लगन वाले जातकों के लिए कैसा होगा। तो सिंह लगन में यहाँ पे पाँच नंबर लिखा होगा, तो पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो सिंह लगन में ये दो हाउस जो है सिंह लगन में ये दोनों हाउस शनि गवर्न करता है। एक रोग, ऋण, दुर्घटना, शत्रु का स्थान हो गया और एक पत्नी का स्थान हो गया, पार्टनरशिप का स्थान हो गया, डेली वेजेस का स्थान हो गया। तो ये दोनों हाउस जो है वो आपका शनि का हाउस है और सिंह लगन की कुंडली में भी शनि जो होता है मार्केश के तरीके से काम करता है। अभी क्या था, शनि अस्त चल रहा था तो सिंह लगन वाले जातकों के खुद के जॉब भी जा सकते थे, चले गए होंगे, या अगर उनके नहीं गए होंगे तो उनके जो पार्टनर है, यानी अगर पति है तो पत्नी, अगर पत्नी है तो पति के जॉब चले गए होंगे। तो अब जब ये उदय होगा तो उदय होने से इनकी जॉब फिर वापस आ जाएगी और पति या पत्नी को जो कष्ट मिल रहे थे वो सभी खत्म हो जाएंगे और साथ में ही आपके रोग, ऋण, दुर्घटना जो है ये सारे प्रॉब्लम्स धीरे धीरे खत्म हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं अगर आपके पास कन्या लगन की कुंडली है, अगर यहाँ पे छः नंबर लिखा हो तो छः में देखते हैं शनि को कौन से दो हाउस मिले। तो अगर आप यहाँ पे छः नंबर देखिएगा तो ये दोनों हाउस जो मिलेंगे वो शनि को, शनि के दोनों हाउस हैं। तो अभी शिक्षा में बहुत ज़्यादा रुकावट चल रहा था कन्या लगन वाले जातकों का और रोग भी ज़्यादा बढ़ गए थे क्योंकि शनि अस्त हो चुके थे। तो जैसे ही इनका उदय हुआ है वैसे ही अब पढ़ाई, शिक्षा संबंधित और प्रेम प्रसंग यहाँ पर थोड़े से बढ़ने स्टार्ट हो जाएंगे। और यहाँ पर सबसे जो स्टूडेंट अभी तक पढ़ाई में जिनका मन नहीं लग रहा था उनके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। और जिनको ये लग रहा था कि वो अभी तक थोड़े से रोगी हो चुके हैं, एक महीने से बहुत ज़्यादा रोग से परेशान थे, उनको भी रोग से मुक्ति मिलेगी। अब हम बात करते हैं तुला लगन की। तो तुला लगन में यहाँ पे सात नंबर लिखा होगा और सात नंबर लिखा होगा तो सात, आठ, नौ, दस, तो दस और ग्यारह ये दोनों जो हाउस हैं ये तुला लगन में एक सुख का स्थान और एक आपके शिक्षा, संतान, प्रेम प्रसंग और पेट का स्थान, ये दोनों स्थान, ये दोनों ही बहुत अच्छे स्थान माने जाते हैं। और जहाँ तुला राशि की बात करते हैं, तुला का जो स्वामी होता है वो आपका वृष और तुला दोनों का शुक्र होता है और शुक्र और शनि में अति मित्रता होती है। तो अति मित्रता होने के कारण जो शुक्र है उन्होंने शनि को दो अच्छे डिपार्टमेंट दे दिए, एक आपका भूमि, वाहन, मकान का डिपार्टमेंट हो गया और एक शिक्षा। लेकिन चूंकि शनि अभी तक अस्त चल रहे थे तो तुला लगन वाले जातकों के लिए ज़िंदगी थोड़ी सी डिसबैलेंस्ड हो गई थी। भूमि, वाहन, मकान से प्रॉब्लम हो रही थी और सुखी सुख का अनुभव उनको नहीं लग रहा था। उनको ऐसा लग रहा था यार दुनिया में मैं बहुत दुखी हो चुका हूँ, क्योंकि सुख वाला स्थान डीएक्टिवेट हो गया था और साथ में ही पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम भी हो रही थी और पढ़ाई में मन नहीं लग रहा था। तो जब ये दोनों हाउस एक्टिवेट होंगे और इस लगन में ये प्रबल कारक प्लेनेट है, इसलिए ये दोनों हाउस अच्छे हाउस हैं, तो इनके एक्टिवेट होने से अच्छा फल बढ़ेगा। अब हम वृश्चिक की बात करते हैं, तो वृश्चिक में आप देखिएगा यहाँ पे आठ नंबर लिखा हुआ है। तो अगर आठ नंबर लिखा है तो आइए काउंट करते हैं, आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो शनि को दो डिपार्टमेंट मिले हुए हैं। अगर हम वृश्चिक लगन की बात करते हैं तो शनि को दो डिपार्टमेंट मिले हैं। एक तो आपका जो ये हाउस है जिसको सुख स्थान कहते हैं, और एक आपका पराक्रम, व्यर्थ की मेहनत, छोटे भाई बहन। तो अभी तक जो चीज़ें चल रही थी, छोटे भाई बहनों से कुछ लड़ाइयाँ चल रही थी और अपने आप को सुखी महसूस नहीं कर पा रहे थे, एक लाइन में कहा जाए सब कुछ है कुछ भी नहीं, तो उसी तरीके की अभी तक सुख की अनुभूति नहीं हो रही थी। और भूमि, वाहन, मकान से भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही थी, माता को भी ज़्यादा कष्ट चल रहा था। तो अब जब सूर्य, जब शनि उदय होंगे तो ये दोनों भाव से रिलेटेड जो पॉजिटिव फल होंगे वो आएंगे, यानी पराक्रम बढ़ जाएगा अब आपका, और आपके छोटे भाई बहनों से आपके संबंध मधुर हो जाएंगे और माता के स्वास्थ्य में भी सुधार आएगा। अब हम बात करते हैं धनु लगन वाले जातकों के लिए। तो धनु लगन में यहाँ पे नौ नंबर लिखा होगा। तो धनु लगन में ये दोनों हाउस जो होते हैं, ये दोनों हाउस जो होते हैं सैटर्न द्वारा गवर्न होते हैं। एक तो कुटुंब का स्थान, वाणी का स्थान, और एक पराक्रम का स्थान। तो कुटुंब, वाणी और धन का जो स्थान है ये एक्टिवेट हो जाएगा, तो परिवार में आपकी बनने स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप में पढ़ाई, अगर आपके परिवार से कुछ मतभेद चल रहे थे तो ये मतभेद अब इस ड्यूरेशन में अब धीरे धीरे सही होना स्टार्ट हो जाएंगे। अगर आपके कहीं पैसे फंसे हुए थे तो पैसे वापस आने स्टार्ट हो जाएंगे और आपके, आपकी पराक्रम भी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। अब हम बात करते हैं धनु के बाद आ, मकर लगन की। मकर में यहाँ पे दस नंबर लिखा होगा। तो मकर लगन में खुद जो लग्नेश है वो शनि है, तो अति योग कारक प्लेनेट हो गया। दस और ग्यारह यानी खुद की बॉडी और यहाँ पर धन, कुटुंब, वाणी, परिवार, इन सभी का स्वामी हो गया। तो यहाँ पर जो आपका जैसे ही शनि उदय होंगे आपकी पर्सनालिटी में ज़बरदस्त रुतबा पहले के तरीके से कायम हो जाएगा। आप जितना मानसिक तनाव में अभी चल रहे थे वो सारे मानसिक तनाव खत्म हो जाएंगे, आपके शत्रुओं का नाश होगा और साथ में आपके परिवार में जो संबंध थे वो मधुर बनने स्टार्ट हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि में यहाँ ग्यारह नंबर लिखा होगा, आप देखिएगा। तो ग्यारह नंबर में अगर मैं काउंट करता हूँ तो दस और ग्यारह ये दोनों जो हाउस है जिसको मैं दिखा रहा हूँ, एक ये और ये हाउस, ये, ये, ये आपकी खुद की बॉडी है और ये आपके खर्च का स्थान है। तो ये दोनों स्वामी जो है वो शनि बने हैं। तो इन दोनों भाव को एक्टिवेट करने से एक तो मानसिक तनाव जो चल रहा था वो सारी तनाव खत्म हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर लग्नेश का घर जो शनि है खुद लग्नेश है। लग्नेश अस्त हो जाए तो आदमी तो नाइन्टी परसेंट वैसे ही खत्म हो जाता है। तो लग्नेश जैसे ही उदय करेगा आपके अंदर ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस आना स्टार्ट हो जाएगा, थोड़ी ट्रैवलिंग बढ़ सकती है। और लास्ट में हम बात करते हैं मीन लगन वाले जातकों के लिए। मीन लगन में यहाँ बारह नंबर लिखा होगा। तो ये दोनों हाउस जो होंगे वो शनि के बनेंगे। एक तो आपके इनकम का हाउस बनेगा और एक ट्रैवलिंग का हाउस बनेगा। तो मीन लगन वाले जातकों के लिए एक नई ट्रैवलिंग यहाँ से स्टार्ट हो सकती है और साथ में अगर देखा जाए तो इनकम भी बढ़ेगा। तो ये था शनि के उदय होने का राशियों पर प्रभाव। मैं हूं astrologer के एम सिन्हा, ओम नमः शिवाय।